हेलो बच्चों, आज क्या करने वाले हैं भाई? आज हम कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे किसकी मदद से? अपने निमोनिक्स की मदद से। तो आज किस कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं? आज हम पढ़ रहे हैं भाई diffusion को। Diffusion क्या है? Of course it is one of the process, one of the means of transport. कहाँ पर हमने इसे पढ़ा है? transport in plants के अंदर, ठीक है। तो diffusion के फटाफट से इस कॉन्सेप्ट के फीचर्स को याद करते हैं आज निमोनिक्स की मदद से। बेटा अगर वीडियो पसंद आ रहा है प्लीज़ लाइक करें और कमेंट सेक्शन में मुझे प्लीज़ बताएं कि आप और किन किन टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं, खासकर उन्हें लर्न करना चाहते हैं इन शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से, ठीक है। तो diffusion की अगर हम बात करें बेटा, क्या याद रखोगे? याद रखोगे no to GPS. You are all technology expert. GPS use करते हैं आप लोग? बिल्कुल यूज करते हैं हम लोग। तो क्या याद रखना है? नो टू जीपीएस। भाई दो जीपीएस नहीं है, एक ही जीपीएस सिस्टम है हमारा, ठीक है। तो नो टू जीपीएस अगर याद रहेगा तो diffusion देखो कितनी जल्दी कवर अप हो जाएगा। चलो सबसे पहले देखते हैं नो से हमारा क्या फीचर निकलता है। भाई नो से निकलता है diffusion का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर, जो कि है, अगर मैं diffusion की बात करूं, diffusion प्रोसेस है जहां ट्रांसपोर्ट जो है कहां, along the concentration gradient substance का होता है, from higher concentration to lower concentration. No शब्द क्या दिखाता है? नो शब्द दिखाता है that there is no energy that is used. किसके लिए भाई? मेरे diffusion प्रोसेस को कैरी आउट कराने के लिए, ठीक है। तो कोई एटीपी यूज नहीं होता है। लेट्स कम टू टू का टी। ये क्या दिखा रहा है बेटा? ये इस बात को दिखा रहा है कि ये जो मेरा diffusion है it is a kind of mean of transport. कहां पर हम प्लांट्स में पढ़ रहे हैं इसे, ठीक है। शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। जीपीएस के जी पर आते हैं। अगर तुम सब्सटेंस को देखो, if the substance is what, इधर सब्सटेंस क्या है, गैसेस हैं या फिर लिक्विड्स हैं, diffusion जो प्रॉपर्टी है it is very very evident gases और लिक्विड्स के केस में, ठीक है। Coming to P of GPS, ये क्या दिखा रहा है भाई? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर को दिखा रहा है। मेम्ब्रेन एक तरफ है भाई, एक तरफ हायर कॉन्सेंट्रेशन है, एक तरफ हमारा क्या है, ये सपोज लेट्स से ये हमारा मेम्ब्रेन है, ठीक है। Molecule is at higher concentration, ठीक है। मूवमेंट है कहां पे? हायर कॉन्सेंट्रेशन से सब्सटेंस की लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ, ठीक है। और ये जो इन बिटवीन हमारा मेम्ब्रेन है भाई, इसकी permeability plays a very important role. तो परमिएबिलिटी पी से क्या याद रखोगे? परमिएबिलिटी ऑफ मेम्ब्रेन, और साथ ही साथ दो चीजें और याद रख लो, प्रेशर प्लस टेम्परेचर, ठीक है। तो permeability of membrane, pressure and temperature 3, ठीक है। किससे याद रखेंगे? Permeability of membrane and pressure with temperature, P से। आ जाओ एस से। जीपीएस के एस से क्या याद रखोगे बेटा? Diffusion जो है ये एक बड़ा ही स्लो प्रोसेस है, ठीक है। It is a slow process, it takes time, ठीक है। तो इसीलिए diffusion जो है शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए ट्रांसपोर्ट में ये मदद करता है, ठीक है। तो क्या याद रखना है भाई, नो टू जीपीएस याद रखना है, नो से याद रखोगे नो एनर्जी यूज, टू के टी से याद रखोगे ट्रांसपोर्ट में मदद करता है, जीपीएस के जी से याद रखोगे गैसेस एंड लिक्विड्स में, बेस्ट स्टडीड, ठीक है। पी से याद रखोगे permeability of membrane, pressure and temperature, और एस से याद रखोगे भाई स्लो प्रोसेस है diffusion. कितना आसान है ना कॉन्सेप्ट को याद करना, that's the best way, you know these tricks they really help us. बेटा वीडियो पसंद आया please do like and do comment section में मुझे बताना वीडियो कैसा लगा एंड और किन टॉपिक्स पर डिस्कस करना चाहते हो, ठीक है। Thank you very much for watching the video.